नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल में एक बार फिर से। जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हम सबके बीच में indoo Ki Jawani थिएटर पर रिलीज़ होने जा रही है आज के दिन। और दोस्तों हम आपको बताएंगे कि indoo Ki Jawani अपने पहले दिन इंडियन नेट कलेक्शन ओवरसीज और वर्ल्ड वाइड में कितने करोड़ रुपए कमा रही है। वहीं पर दोस्तों फिल्म की ऑक्यूपेंसी क्या है, फिल्म का बजट क्या है और दोस्तों कितनी स्क्रीनों पर फिल्म को लॉन्च कराया गया। तो दोस्तों अगर आप Kiara Advani के एक बहुत बड़े फैन हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी न्यूज़ की तरफ। वेल फ्रेंड, अगर हम बात करें indoo Ki Jawani शानदार फिल्म की तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म को ऑलरेडी पहले से ही बायकॉट करा जा रहा है। क्यों दोस्तों? क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के अंदर Kiara Advani एक पाकिस्तानी लड़के के साथ में संबंध या फिर रिलेशनशिप रखती है। इसके वजह से दोस्तों इस फिल्म को भी पसंद नहीं करा जा रहा है। वहीं पर दोस्तों इस फिल्म को प्रोड्यूस करा है भूषण कुमार ने और दोस्तों इस फिल्म का बजट बताया जा रहा है लगभग बाईस करोड़ रुपए। अगर दोस्तों बात करें इस फिल्म के स्क्रीन काउंटिंग की तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म को स्क्रीन काउंटिंग में रखा गया है लगभग ग्यारह सौ की। वहीं पर अगर हम बात करें फिल्म की ऑक्यूपेंसी की तो इस फिल्म की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी तो कुछ खास नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी केवल चार परसेंट है। वहीं पर इस फिल्म की आफ्टरनून की ऑक्यूपेंसी महज आठ परसेंट है। अगर दोस्तों बात करें फिल्म के इवनिंग की ऑक्यूपेंसी की तो दोस्तों इवनिंग की ऑक्यूपेंसी कुछ शानदार नज़र आ रही है और दोस्तों इस फिल्म के इवनिंग की ऑक्यूपेंसी पंद्रह परसेंट की बताई जा रही है। इसी के साथ में दोस्तों जिस तरीके से फिल्म को स्क्रीन पे रिलीज़ कराया गया है, इस फिल्म का बज़ देखने के लिए मिल रहा है, क्रेज़ देखने के लिए मिल रहा है, तो उससे दोस्तों ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर इस फिल्म के रिव्यू अच्छे निकल के आए तो इस फिल्म को अपने पहले दिन लगभग दो करोड़ पैंसठ लाख रुपए तक की ओपनिंग देखने के लिए मिल जाएगी। वहीं पर दोस्तों यह फिल्म इंडियन ग्रॉस कलेक्शन कर लेगी दो करोड़ पिचासी लाख रुपए। अगर दोस्तों बात करें इस फिल्म के विदेशी मार्केट के कलेक्शन की तो दोस्तों Kiara Advani की एक्टिंग की वजह से यह फिल्म ओवरसीज मार्केट में लगभग साठ करोड़ रुपए तक का कारोबार कर लेगी। इसी के साथ में दोस्तों इस फिल्म का अपने पहले दिन का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो जाएगा तीन करोड़ पैंतालीस लाख रुपए। तो दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट है बाईस करोड़ रुपए और दोस्तों यह फिल्म अपने पहले दिन तीन करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का आंकड़ा पार कर देगी। तो दोस्तों मुझको लगता है कि यह फिल्म अपना बजट तो रिकवर कर ही लेगी, साथ ही साथ में दोस्तों हिट भी हो जाएगी। आपके ओपिनियन क्या है कि यह फिल्म अच्छी है या फिर बेकार, या फिर इस फिल्म को बायकॉट करना चाहिए? हमें अपने ओपिनियन कमेंट जरूर करिएगा। और साथ ही साथ में दोस्तों indoo Ki Jawani की मूवी की हर एक box office रिपोर्ट जानने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।